इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा यकीन हो तो खोई रास्ता निकलता है हवा की ओट भी लेकर चराग जलता है उनको है उनसे वफा की उमीद जो जानते नहीं वफा क्या है तुम्हें वफा याद नहीं हमें जफा याद नहीं जंदगी और मौत के दो ही तो तराने हैं एक तुम्हें याद नहीं एक हमें याद नहीं हम देखेंगे लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन जिसका वादा है गिटते हैं शहसवार मैदाने जंग में वो तिफिल क्या गिरे जो घुटों के बल चले रिपील और नथिंग असलाम आलेकूम रहमतुलाई बरकातू इत्याद में आप सभी का खार मगदम है आज का मौज़ो है उर्दू जबान भले अपने और गयर दोनों मिलकर उर्दू जबान को खत्ल करने की जितनी भी कोशिश करें लेकिन उर्दू जबान फिर भी अपने जिन्दा होने का बार बार सबूत देती रहती है उर्दू दुनिया की शिरीन जबान के तोर पर देखा जाता है महबत इश्क माशुकी की जबान के तोर पर इसके पैचान आज भी बरकरार है खैर इसे मकसूद समाज को भी जोड़ कर देखा गया मुसल्मानों की मादरी जबान के तोर भी उर्दू को देखा जाता हर दौर में उर्दू अपनी जाजबियत के हमेशा याद की जाती है पहले कभी इसे मुल्क की सता पर पढ़ा लिका जाता था पर वक्त के गुजरते उर्दू को भी कभी गयर आने तो कभी अपनों ने इसके अहनियत को ख़म करने की कोशिश की पर जितना भी इसे ख़म करें की कोशिश की या दबानी की कोशिश की हर दावर में अपने वजूद को मनवाने में कामिया भी रही आज भी बले फिल्मों को हिंदी फिल्म इंडश्ट्री या बॉलिवड कहा जाता हो पर जो जबान इस्तमाल होती है वो उर्दू जबानी ही है तब यह तो फिल्मी दुनिया में कदम रखने वाले अक्सर उर्दू सीखा करते हैं पहले तो अक्सर स्क्रिप्ट ही उर्दू में रहा करती थी यहां तक के दिलिक पुमार, देवानंद, राजन्द कुमार, पुति राज कपूर उर्दू से ही पढ़ने लिखने की बात आज भी करी जाते है आज एक बार फिर उर्दू पर बोलना इसलिए ज़रूरी है, क्योंकि आज और श्दीया ने पार्लेमेंट में अक्सर उर्दू शेयरो शायरी का इस्तमाल किया जा रहा है जिससे एक बार फिर उर्दू की हमियत का ऐसास होता है वेसे उर्दु जबान सिर्फ आशी के माशुक की जबान या शेर और शाहरी की जबान नहीं है बलकि बड़े-बड़े इंकलाब भी इसी उर्दु जबान से काइम हुए बारत की जंग्याजादी में उर्दु जबान का हम किरदार रहा आज भी इंकलाब जंदाबाद का नारा की सहत जाज को जिन्दा करने के लिए दिया जाता है लियाज सब्तादारी अविपक्ष दोनों के जानिब से उर्दु अशाहर का भरपूर इस्तमाल किया जा रहा है हाल ही में अत्रिनमल कांडरेस की काईद महुआ मुईतरा ने भाजपा और मोदी हुकूमत पर हमला करते हुए मोदी शाह को बुजदिल कहा और आगे कहा कि बुजदिल तमाम मोकमाओं के साथ हत्यार बंद होकर अपने बहदुरी का मुजदिल करता है जबके वो बुजदिल होता है और ममताब एनरजी को बहदुर कहते हुए कहा कि तनहा मोदी शाह का मकावला कर रही है बिला किसी खौफ के और इसी जमन में उन्होंने यह अल्लामा इकबाल का शेर पड़ा गिरते हैं शहसवार ही मैदाने जंग में और तिपलक्या गिरेगा जो गुटनों के बन चले इसी तरह ममताब एनरजी ने इंडिया टुड़े कॉनक्लेव में मोदी शाह परतंस करते हुए कहा कि मेडिया क को इमानदारी से खबरों को पेश करना होगा पर देखा यह जा रहा है कि जो सच बोलता है उसके आवाज को दबाने की कोशिश की जा रही है जैश्री राम को लेकर भी ममता बैनर जी ने कहा कि किसे क्या नारा लगाना इसका पैसला मोदी या मीचा नहीं कर सकते हैं ऐसा कह प्रान मन्जूर हश्मी के उर्दो अशार पढ़ते हुए कहा कि यह की हो तो कोई रास्ता निकलता है हवा की वोट भी लेकर चराग जलता इसी तरह फैज अहमत फैज की नजम को सी एनरसी के वक्त पर्लिमेंट में पढ़ा गया संसत दानिश कमर ने लाजिम है कि हम भी दे जर्याजम मन्बुन सिंग ने सुष्मा स्वराज पर तंज करते हुए कहा कि हमको उनसे है वफा की उम्मीद जिने मालूम नहीं कि वफा क्या है इस पर जवाब देते हुए मोतरमा सुष्मा स्वराज ने उर्दू अशार से ही जवाब दिया कि कुछ तो मजबूरिया रही होंगी वरना यूहीं क्यों बेवफा नहीं होता और आगे दूसरा शेर अरज करती वे रही तके सुष्मा स्वराज ने इसंटा अईफादों में जामेथ पैगाम देना हो तो अर्दू जबान से बहतर कोई जबान नहीं यह और बात है कि ओर चरे धेके दारों ने बंदो कर दिया उर्दू स्कूरलों को बंद करने पर या स्कूरों के ताइदाद घटाने पर हम बड़ी अफसोस का गलत है कि उर्दू स्कूलों में पढ़ने से नौकरिया नहीं मिलती है फिर उर्दू से क्या पाइदा वाली जहनियत अब तक रिवन घरों में पहुंच चुकिया और इसे सही भी ठैराया जा रहा है लिहादा एक बार फिर संसत से लेकर सड़क तक उर्दू का बोलबाला हो रहा है यह सब कोई उर्दू दा नहीं अल्ला किसी और से भी काम लेता है यहीं से पैगाम मिलता है तुम्हारी तकब्री घमन ने तुम्हें कहीं काना चोड़ा आज भी अर्दू के आशार लिकने वाले कपरों में सो गए पर उन कपरों से निकल कर उर्दू जबान के सदा अब कुछ मकामी ख़वरों पर एक नजर घर में शोहर से हुए जगड़े के मते नजर एक खातुन ने अपने दो मासूम बच्चों के साथ घटा परवानती में खूद कर जान दे दी दो मासूमों को लेकर मां के खुदकुशी का नजर बहत दर्दनाता सावीत री बनजना सावीत्री की लाश आज रितवार सुबह पानी में तैरती पाईगी साथ में दो बच्चों के लाश भी मामिला गोका पुलिस्तारी में दर्चे ग्राम पंचायत इंताखाबाद के बाद ग्राम पंचायत की सदारत के लिए भी चुनाओ अमल में है लिहाज़ा सदरे पंचायत में जीत ना होने की वज़े से बेलगाम मनिकिरी गाउं की लुताई गावडे ने कुवे में कूद कर खुदकुशी फरमाए उन्होंने पंचायत चुनाओ तो जीता था पर अब इन्हें सदारत या ने पंचायता ध्यक्ष बनना चाहती थी लिहाज़ा इसमें शिकस्त खाने के बाद मायूस होकर कुवे में कूद कर जान दीकुवे से लाश को बार निकाला गया और पोस्ट माटन किया गया और महियत को हरवालों क्या हवाले किया गया बेलगाम लोग सबा को लेकर महोद सरकर्म होता नजर आ रहा है बाचपा कॉंग्रेस के बाद अब यमियस की जानिव से भी उमिदवार को मैदान में उतारने का एलान किया जा रहा है उमिदवार कौन होगा उस पर अभी कुछ फैसला नहीं लिया गया है पर तारीक के एला का भी नाम मंजरें पर लाया जाएगा इसा यमियस की जानिव से बताया जा रहा है हासिल इतला के मुताबिक मराटी अवाम में एक नया होसला पैवस्त करने कोशिश की जा रही है शूसेना का भी बेलगाम सरदी मसले पर बार बार बयाना देना किसी सियासी मुपाद के तरफ भी इंशारा करता लियाजा यमियस उमिद्वार जीतने के इमकानात तो बहुत कम हैं पर इसका फाइदा कॉंग्रेस को होगा या वाजपा को इस पर शहर में मौदूद जिर बहस है बेलगाम में फिल्माई गए कन्नर मुवी मांजरा को रिलीस किया गया फिल्म डिरेक्टर मुत्तुर जूरेट्डी ने बता है कि 2005 में बेलगाम में वोई सच्चिवारदाग पर इस फिल्म को बनाया गया इसे बेलगाम शहर के अतराफ में ही फिल्माया गया लहाजा जला यहूं चलता रहागा देखते रहें त्याहत नूस शुक्रिया अल्ला अबिस